आपको पता है कि नहीं, इस तरीके से कटोरी में अगर आप अंडे बनाएंगे तो ऑमलेट Boil egg से ज़्यादा स्वादिष्ट फ्लेवरफुल अंडे बनके तैयार होते हैं। नहीं पता है तो इसे ज़रूर बनाइएगा। कटोरी ले लीजिए तीन, सेम साइज़ का कटोरी लीजिएगा, उसमें ना हल्का सा तेल लगा लीजिए, बिल्कुल हल्का सा। तीनों कटोरी में तेल लगा के इसके बाद इसे कटोरी को रेडी कर लीजिए। सबसे पहले पहला काम आपका कटोरी तैयार करना। तो यहाँ पे हमने तीन कटोरी लिया है और दोनों तीनों सेम साइज़ का है। तीनों में हमने अच्छे से तेल लगा लिया है। तेल लगाने के बाद हमें दूसरा प्रोसेस करना है, यानी कि अंडे को तोड़ना है। तो हमने तीन कटोरी में तीन अंडे लिया है और तीनों अंडों को तीनों कटोरी में हमें तोड़ लेना है सबसे पहले। तो इस तरीके से हमने ना एक एक अंडे करके तोड़ लेना है कटोरी में। ये अंडे ना आपको एक बार बना लेंगे ना तो आपको लगेगा कि हम ऑमलेट या फिर Boil egg सब खाना भूल जाएंगे, इतने स्वादिष्ट और हेल्दी बन के तैयार होगा। तो हमने तीनों अंडों को इस तरीके से तीनों कटोरी में अच्छे से तोड़ लिया है। अभी छोटा सा चीज़ क्यूब लेंगे, इस तरीके से ऊपर से डाल देंगे। इसके बाद ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा टमाटर, बिल्कुल बारीक कटा हुआ डालें, बहुत थोड़ा सा। इसके बाद ऊपर से डालेंगे हल्का सा मिर्ची। मिर्ची देखिए, हरी मिर्ची तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, पर ये हरी मिर्च ना तीखा कम है, इसलिए हमने थोड़ा थोड़ा डाला है। ब्लैक पेपर हल्का सा, आधा छोटा चम्मच के जैसा ब्लैक पेपर हल्का सा ऊपर से डाल देंगे। इसके बाद ऊपर से डालेंगे मिर्ची पाउडर। ये मिर्ची पाउडर बहुत कम तीखी वाली है, इसलिए हमने थोड़ा थोड़ा सा डाला है सिर्फ कलर के लिए। तो इसे डालने के बाद थोड़ा सा डाल देंगे नमक, यानी कि स्वाद के अनुसार एक एक चुटकी, इससे ज़्यादा नमक ना डालें। इसके बाद क्या करना है हमें ना, इसके ऊपर से ना जो चीज़ है ना उसको बारीक कट कर लीजिए, ऊपर से डाल दीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ऊपर से चीज़ क्यूब डाल दिया और ये हमारा ना अंडे रेडी हो गया है। इधर कढ़ाई में रख दीजिए दो चम्मच पानी गर्म होने के लिए। जब पानी अच्छे से गर्म हो जाए तो गैस को स्लो कर दें और एक एक करके कटोरी को कढ़ाई में डाल दीजिए। इसके बाद हमें पैन को कवर कर देना है और गैस को स्लो करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट के बाद इसे चेक कर लेंगे। जब अच्छे से ठंडे हो जाएं कटोरी तो इस तरीके से कटोरी को एक एक करके निकालें। इसके बाद एक स्पून ले लीजिए, स्पून के सहारे से इस कटोरी में से अच्छे से चारों तरफ घुमा के इस तरीके से ना निकाल लीजिए। बहुत ईजिली एकदम आराम से जो ये अंडे हैं ना आपकी कटोरी से बाहर आ जाएंगे। इसी तरीके से सारे अंडे को हमें कटोरी से निकाल लेना है। आपको कट करके दिखाते हैं कितना परफेक्ट बना हुआ है। गाइस मैं याद दिला दूं, अगर आपको मेरी ज़रा भी Recipe पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने कभी ट्राई किया है इसे या नहीं। नहीं किया है तो मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। इस तरीके से बनाइएगा। हमने कट करके दिखा दिया, बहुत ही परफेक्ट। आप इसे जैसे मन करे वैसे कट करके खिला सकते हैं। हेल्दी है, स्वादिष्ट है। ये Recipe एकदम नया है, आपको यूट्यूब पे पहली बार आया होगा इसी Recipe देखने को, क्योंकि हमने भी इसे पहली बार ट्राई किया है, पर एकदम परफेक्ट बना है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको भी अच्छी लगेगी। अच्छे लगे तो लाइक से सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।